सो गाइस आज की इस वीडियो में सीखेंगे बाय के सभी प्रयोग। बाय का प्रयोग कितने तरीकों से, किस कंडीशन में, किस मीनिंग के साथ करते हैं, एक एक करके सीखेंगे। Use of by by का मतलब है से से का मतलब फ्रॉम भी होता है, टू भी होता है, और भी कुछ ऐसे वर्ड्स हैं, लेकिन बाय का मतलब से होता है तो किस कंडीशन में इसे यूज करते हैं। कंडीशन ये है, वो जन्म से अंधा है, तो सेंटेंस बनेगा he is blind by birth. By birth मतलब जन्म से, जन्म से अंधा है, जन्म से कुछ है, ऐसा बोल सकते हैं। यह गलती से हो गया, तो it happened by mistake. It happened by mistake या गलती से हो गया, ऐसे से के लिए बाय का यूज करते हैं। बाय का दूसरा यूज है पेशा से। पेशा से मतलब प्रोफेशन से। आप कैसे इसे प्रयोग करते हैं, जैसे विराट कोहली पेशा से एक खिलाड़ी है, तो सेंटेंस बनेगा Virat Kohli is a player by profession. यहाँ पर बाय का यूज किया गया है पेशा से, मतलब बाय प्रोफेशन। अक्षय कुमार पेशा से एक एक्टर हैं। Akshay Kumar is an actor by profession. तो ऐसे सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं। वो पेशा से एक डॉक्टर हैं। He is a doctor by profession. By profession मतलब पेशा से। अगर किसी का पेशा बताना हो कि वो अपना घर की रोजी रोटी किस माध्यम से चलाता है, कौन सी काम करके चलाता है, तो वहां पर आप पेशा से जोड़ सकते हैं। वो पेशा से एक नर्स है। She is a nurse by profession. She is a nurse by profession. वो पेशा से एक नर्स है। ऐसे सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं जहां पर पेशा से कुछ बोलते हैं। बाय का मतलब है के द्वारा, और इसे प्रयोग करते हैं पैसिव सेंटेंस में। पैसिव सेंटेंस वो होता है जो किसी के द्वारा कोई काम किया जाता है और जिसके द्वारा काम किया जाता है उसे दिखाता बहुत कम है, मतलब कि एम्फेसाइज करता है, स्ट्रेस देता है सबसे ज्यादा ऑब्जेक्ट पर जो काम होना है। एग्जाम्पल है मोबाइल उसके द्वारा बेचा जाता है, तो सिंपली बोलते हैं मोबाइल बेचा जाता है, लेकिन ये भी जानना है कि एजेंट कौन है, कौन ऐसा काम कर रहा है, किसके द्वारा किया जाता है, तो फिर हम उससे लिखते हैं मोबाइल इज सोल्ड, मोबाइल बेचा जाता है उसके द्वारा बाय हिम। तुम्हें अमेरिका मैनेजर के द्वारा भेजा जा रहा है। You are being sent to America by manager. किसके द्वारा? मैनेजर के द्वारा। और ये सेंटेंस पैसिव सेंटेंस है। गली राहुल के द्वारा सजाई जा रही है।
The street is being decorated by Rahul. By Rahul मतलब राहुल के द्वारा, आपके द्वारा बाय यू, मेरे द्वारा बाय मी, रवि के द्वारा बाय रवि, अमन के द्वारा बाय अमन, ऐसे हम बोल सकते हैं जब किसी के द्वारा कोई काम किया जाता है। बाय मीन्स तक, और तक के लिए तो ऐसे मेरे पास टिल है, अनटिल है, अप टू है, इवन है, कई सारे वर्ड्स हैं, लेकिन बाय का यूज हम किस कंडीशन में करते हैं। कंडीशन पहला ये है कि बाय का यूज करते हैं तक के लिए सिर्फ फ्यूचर टेंस में, और फ्यूचर का भी टेंस हो तो अधिकतर हम देखते हैं कि इंडेफिनिट टेंस में ही प्रयोग किया जाता है, फ्यूचर इंडेफिनिट में। जैसे कि अमन मार्च तक अंग्रेजी सीख जाएगा, ये सेंटेंस कौन से टेंस का है, फ्यूचर इंडेफिनिट, जिसे फ्यूचर सिंपल भी बोलते हैं। अब मार्च तक तो किसी टाइम तक जैसे बोलते हैं। Aman will learn English by March. By March का मतलब है मार्च तक, बाय का मतलब यहाँ पर तक है और किसी टाइम के साथ ही प्रयोग करते हैं। हम लोग अप्रैल तक एक नया जॉब पाएंगे। We will get a new job by April. मैं सात बजे तक वहां पहुंच जाऊंगा। I will reach there by seven A M. यहाँ पर ये सेवन ए एम क्या है, टाइम है। टाइम के साथ हम प्रयोग करते हैं बाय को, और बाय का मीनिंग होता है तक, और इसे हम सिर्फ यूज करते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में। वो चार बजे तक यह काम खत्म कर देगा। He will finish this work by four P M. He will finish this work, वो काम समाप्त कर देगा, खत्म कर देगा बाय फोर पी एम, चार बजे तक। बाय का अगला यूज है, बाय मतलब है खुद से। जब कोई काम खुद से करते हैं तो वहां पर बाय का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल है कि मैं खुद एक पत्र लिख सकता हूँ। I can write a letter by myself. By myself का मतलब है खुद से। वो खुद से खाना बनाता है। He cooks food by himself. He cooks food by himself. वो खुद से खाना बनाता है। रोहित खुद से खेत का काम करता है। Rohit does field work by himself. Rohit does field work by himself. Rohit खुद से खेत का काम करता है। बाय का मतलब है से, से मतलब ट्रांसपोर्ट से, ट्रांसपोर्ट मतलब कोई भी वाहन से, जैसे ट्रेन से, बस से, प्लेन से, ऑटो से, बाइक से, कार से, ऐसे बोलते हैं। तो एग्जाम्पल है, मैं फ्लाइट से दिल्ली जाऊंगा। I will go to Delhi by flight.
वो बस से आया, he came by bus. He came by bus, वो बस से आया। राहुल ट्रेन से जा रहा था, Rahul was going by train. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बाय ट्रेन मतलब ट्रेन से, बस से मतलब बाय बस, फ्लाइट से मतलब बाय फ्लाइट। तो इसे प्रयोग कर सकते हैं और कई सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं। बाय का मतलब है पास या बगल में, जैसे कि मेरे पास में अंग्रेजी बोलो तो सेंटेंस बनेगा speak English by me. Speak English by me, मेरे पास में अंग्रेजी बोलो। रमेश मेरे पास में बैठा था, Ramesh was sitting by me. By me मतलब मेरे पास में, मेरे बगल में। वो मेरे बगल में काम कर रहा था, he was working by me. He was working by me, वो मेरे बगल में काम कर रहा था। वो हम लोगों के पास में खाना पका रही है, she is cooking food by us. By us मतलब हम लोगों के पास में। तो ऐसे सेंटेंसेस आसानी से बनेंगे। बाय का मतलब के हिसाब से, जैसे कि रवि के घड़ी के अनुसार 10 बजे हैं। It is ten o'clock by Ravi's watch. Ravi's watch मतलब रवि के घड़ी के अनुसार, यहाँ पर बाय का प्रयोग किया गया है। आम किलो के हिसाब से बेचा जाता है, Mangoes are sold by the kilogram. केला दर्जन के हिसाब से बिकता है, Banana is sold by a dozen. तो इस सेंटेंसेस हम आसानी से बना सकते हैं, के हिसाब से, मदद से हम बोलेंगे बाय। बाय का मतलब है के द्वारा, और इसे प्रयोग करते हैं कम्युनिकेशन में, मतलब बातचीत में। जैसे मैंने पोस्ट के द्वारा पत्र भेजा, I sent you a letter by post. By post मतलब पोस्ट के द्वारा। क्या आप ईमेल के द्वारा पीडीएफ भेज सकते हैं? Could you send me, could you send me a PDF by email. यहाँ पर आप पीडीएफ भी कर सकते हैं। Could you send me a PDF by email, क्या आप ईमेल के द्वारा पीडीएफ भेज सकते हैं? बाय का मतलब है कुछ करके, जैसे कि वो चाय बेचकर पैसे कमाता है, he earns money by selling the tea. By selling the tea, चाय बेचकर, कोई काम कर कर। रवि मेहनत करके कार खरीदा है, Ravi has purchased a car by working hard. By working hard मतलब मेहनत करके, कड़ी मेहनत करके। सुरेश कपड़े बेचकर घर चलाता है, Suresh keeps his house by selling clothes. तो ऐसे सेंटेंसेस आसानी से बनेंगे और डेली लाइफ में काफी ज्यादा प्रयोग करते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.